मुझे लगता है कि प्रदान मंत्री जब मतलब प्रदान मंत्री जी का काम होता है तो वो सदन में आते हैं क्योंकि प्रदान मंत्री जी को सारा देट चलाना है प्रदान मंत्री जी को मिलने के लिए फोरेंड के डिलिगेशन पर आते रहते हैं बहुत सारा काम उनको होता है त जब जरूर प्रदान मंतरी हाउस में आते हैं तो भगवान है क्या इसी तरह का सवाल करना ठीक नहीं है, मलिकार्जुन फर्जे जी आधरनी निता है, एक पार्टी का पॉजिशन लिडर है, और उनने मानने प्रदान मंतरी जी के बारे में इसी तरह की बात करना ठीक नहीं है तो मतलब वो भगवान है क्या इसी तरह का सवाल उनका है लेकिन मालने नरिद मुदी जी अधरनी निता है पपुलर निता है और वो अपना देश बहुत अच्छी तरह चला रहे है मुझे लगता है कि राहूल गांदी जी ने जो भी बाते की है तो मतलब भारत का भारत की हत्या हुई है इसी तरह का बयान उनका ठीक नहीं था जाते जाते फ्लाइंग किस करना ये भी बात बहुत बड़ी बुरी थी और हमारे बीजेबी के महला संसुदों के दरब देखकर उन्होंने इसी तरह का फ्लाइंग किस किया था तो मुझे रगता है कि इसी तरह का काम करना ठीक नहीं है इसी तरह की भूमिका लेना ठीक नहीं है और रहुल गांदी जी को इस एक्टिविटी का मनिशित करते हैं और रहुल गांदी ने माफी मागनी चाहिए ये हमारी माग है सारे साथ और देखके रहिए जूस 24